बिहार में पैक्स चुनाव को लेकर चल रही अटकलें साफ हो गई। चुनाव कराने की समय सीमा तय कर दी गई है। पैक्स चुनाव को लेकर अब इंतजार खत्म हुआ। राज्य में 25 नवंबर से 5 दिसंबर तक पैक्स चुनाव कराए जाएंगे। ये पांच चरणों में होगा। सरकार द्वारा पूर्व से लागू आरक्षण व्यवस्था का अनुपालन सुनिश्चित होगा। चुनाव बैलेट पेपर से कराए जाएंगे। प्राधिकार ने राज्य में 6,819 पैक्सों में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव की प्रक्रिया संपन्न कराने हेतु सारी तैयारियां अभी से सुनिश्चित करने का दिशा निर्देश सभी जिलाधिकारी, डीएम, उप विकास आयुक्त डीडीसी और जिला सहकारिता पदाधिकारी डीसीओ को दिया है। 15 नवंबर को पैक्स चुनाव संबंधी अधिसूचना जारी होगी। विभिन्न पर्व त्योहारों के अवकाश को देखते हुए बिहार राज्य निर्वाचन प्राधिकार की ओर से पैक्स चुनाव संबंधी कार्यक्रम तय किया गया है। पैक्स चुनाव 2024 की तैयारियों को लेकर बिहार राज्य निर्वाचन प्राधिकार द्वारा बुधवार को राज्य स्तरीय बैठक की गई, जिसमें सभी डीडीसी और डीसीओ को अलर्ट मोड में सारी तैयारियां पूरी करने का निर्देश दिया गया। बैठक को मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी गिरीश शंकर और सहकारिता विभाग के सचिव धर्मेंद्र सिंह तथा डीआईजी हेडक्वार्टर विवेक कुमार ने संबोधित किया। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी गिरीश शंकर ने बताया कि पाँच वर्ष पहले 2019 के दिसंबर में राज्य में पैक्स चुनाव कराए गए थे। तब 6,819 पैक्सों में निर्वाचन संपन्न कराया गया था। इस वर्ष 25 नवंबर से 5 दिसंबर तक पैक्सों में चुनाव कराने का कार्यक्रम तय किया गया है। पांच चरणों में होने वाले चुनाव में मतदान के दिन ही मतगणना प्रक्रिया पूरी कराई जाएगी। अगर उस दिन किसी कारणवश जिस पैक्स में मतगणना नहीं हो पाया तो उसकी मतपेटियां वज्रगृह में रखी जाएंगी और दूसरे दिन हर हाल में मतगणना कराई जाएगी। उन्होंने ये भी बताया कि अक्टूबर में मुख्य सचिव और गृह सचिव के स्तर पर प्राधिकार की बैठक होगी, जिसमें पैक्स चुनाव संबंधी उच्च स्तरीय समीक्षा होगी। उसके बाद पैक्स चुनाव के प्रस्तावित कार्यक्रम पर मुहर लगेगी। तीन साल से अधिक समय से पदस्थापित जिला सहकारिता पदाधिकारी व प्रखंड सहकारिता पदाधिकारी हटाए जाएंगे। विभिन्न पदों के लिए मतपत्र का रंग लाल रंग का मतपत्र अध्यक्ष पद के चुनाव के लिए होगा। इस मतपत्र पर अंकित उम्मीदवारों में से अपनी पसंद के एक पुरुष अथवा महिला उम्मीदवार के नाम के सामने स्वस्तिक चिन्ह की मुहर लगानी है। आसमानी रंग का मतपत्र अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कोटि से प्रबंध समिति के सदस्य के दो पदों के लिए एक महिला उम्मीदवार एवं शेष उम्मीदवारों में से एक पुरुष अथवा अन्य महिला उम्मीदवार के नाम के सामने मुहर लगानी है।
सफ़ेद रंग का मतपत्र अतिपिछड़ा वर्ग एनेक्सर एक कोटि से प्रबंध समिति के सदस्य के दो पदों के लिए एक महिला उम्मीदवार एवं शेष उम्मीदवारों में से एक पुरुष अथवा अन्य महिला उम्मीदवार के नाम के सामने मुहर लगानी है। हरा रंग का मतपत्र पिछड़ा वर्ग एनेक्सर दो कोटि से प्रबंध समिति के सदस्य के दो पदों के लिए एक महिला उम्मीदवार एवं शेष उम्मीदवारों में से एक पुरुष अथवा अन्य महिला उम्मीदवार के नाम के सामने मुहर लगानी है। नारंगी रंग का मतपत्र सामान्य कोटि से प्रबंध समिति के सदस्य के पाँच पदों के लिए दो महिला उम्मीदवार एवं शेष उम्मीदवारों में से तीन पुरुष अथवा अन्य महिला उम्मीदवार के नाम के सामने मुहर लगानी है। D11TV के लिए छपरा से दीपक कुमार की रिपोर्ट।